नमस्ते दोस्तों, मैं सुमन शर्मा स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Suman Education hub में। सपोज़ कीजिए आपको बल्क में प्रिंटिंग लेनी है परचेस इनवाइस की, आपको ऑडिटर को देना है या फिर आपको अपने सीनियर को देना है, अपने पार्टी को देना है या फिर खुद अपने रिकॉर्ड के लिए रखना है। अब परचेज इनवाइसिंग की आप बल्क में प्रिंट निकालना चाहते हैं एक साथ टू थ्री मंथ का या फिर सिक्स मंथ का एक साथ निकालना चाहते हैं, तो वन क्लिक में आप कैसे सारे इनवाइसेस को वन क्लिक में कैसे आप प्रिंटिंग निकालेंगे वो इस वीडियो में आपको बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप कैसे निकालना है प्रिंट। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोग से, आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, जितना हो सकता है उतना मेरे चैनल को शेयर कीजिए। एंड वीडियो के राइट हैंड साइड पे आप छोटा सा रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख सकते हैं, उसको प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप चाहें तो मुझे कमेंट्स भी कर सकते हैं, अकाउंट से रिलेटेड, Tally से रिलेटेड किसी भी टाइप की कोई भी कन्फ्यूज़न है आप मुझे कमेंट्स कीजिए, डेफिनेटली मैं उसका सोल्यूशन आपको बताऊंगी एंड रिप्लाई करूंगी। आप बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो चलिए देखते हैं हम कैसे परचेस इनवाइस की प्रिंटिंग निकालेंगे। गेटवे ऑफ Tally से आपको देखिए डिस्प्ले के नीचे एक ऑप्शन शो हो रहा है मल्टी अकाउंट प्रिंटिंग, इस पर आप क्लिक कीजिए। प्रिंटिंग मेन्यू ऑप्शन ओपन हो गया है, मल्टी Voucher Printing, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए इस टाइप का कुछ डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। Printing voucher print yes no पूछ रहा है तो आप यहाँ पे नो कर दीजिए। नेचर ऑफ वाउचर टाइप, यहाँ पे लिस्ट ऑफ वाउचर टाइप है, यहाँ से आपको जो भी वाउचर्स का प्रिंट देना है आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम प्रिंट का देख, परचेज का देख लेते हैं, तो परचेज आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। सेलेक्ट प्रिंट वाउचर इन, इसको आपको रेगुलर करना है। फ्रॉम ये पूछ रहा है आपको कब से कब तक प्रिंट देना है, तो आप पीरियड यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। फर्स्ट अप्रैल से मैं थर्टी फर्स्ट ऑफ अप्रैल का वन मंथ का प्रिंट ले रही हूँ। तो यहाँ पे जैसे ही आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो सारे वाउचर आपके वन बाय वन प्रिंट होके आ जाएंगे। वन क्लिक में सारे वाउचर आपके प्रिंट हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपको जिस भी वाउचर का प्रिंट करना है आप यहाँ से मल्टी Voucher Printing में जाके प्रिंट ले सकते हैं। बल्क में सेल इनवाइस की प्रिंटिंग कैसे लेते हैं? सपोज़ कीजिए आपको टू थ्री मंथ्स का प्रिंटिंग एक साथ लेना है, एक क्लिक में लेना है, तो कैसे उसकी प्रिंटिंग हम लेंगे? तो चलिए देखते हैं कैसे हम सेल्स इनवाइसिंग की प्रिंटिंग बल्क में इन वन क्लिक लेंगे। गेटवे ऑफ Tally से आप देखिए डिस्प्ले के नीचे आपको मल्टी अकाउंटिंग प्रिंटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है, आप यहाँ पे क्लिक कीजिए। प्रिंटिंग मेन्यू के नीचे देखिए मल्टी Voucher Printing का ऑप्शन है, इस पर आप यस क्लिक कीजिए। प्रिंटिंग वाउचर ये इस कुछ इस टाइप का डायलॉग बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे प्रिंटिंग है तो यहाँ पे नो कर दीजिए आप। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि किस वाउचर का आपको प्रिंट लेना है, तो जिस भी वाउचर का प्रिंट लेना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। हम सेल वाउचर का प्रिंट करके देख लेते हैं। नेम ऑफ वाउचर टाइप में सेल चूज़ कर लेते हैं हम।
आप देखेंगे नीचे ड्रॉप डाउन में ये सेल्स का ऑप्शन शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए। सेलेक्ट वाउचर ऑफ प्रिंट, तो यहाँ पे आपको रेगुलर रखना है। यहाँ पे देखिए आपको फ्रॉम पूछ रहा है, तो फ्रॉम कब से आपको कब तक वाउचर प्रिंट करना है वो आप यहाँ पे डेट फिल कर देंगे। First April to thirty first of July में तीन मंथ का यहाँ पे ले ले रही हूँ। तो इस तरीके से आप छः मंथ का, तीन मंथ का, दो मंथ का, एक मंथ का, जितने भी मंथ का आपको प्रिंट निकालना है वो आप डेट यहाँ पे चेंज करके और प्रिंट पे क्लिक कीजिए। वन बाय वन सारे प्रिंट और सारे सेल वाउचर आपको वन बाय वन एक क्लिक में सारे प्रिंट हो जाएंगे।
कैसे हम क्रेडिट नोट की प्रिंटिंग बल्क में निकालना है, अगर आप चाहते हैं एक साथ निकालना क्रेडिट नोट की प्रिंटिंग, तो चलिए देखते हैं कैसे हम इसकी प्रिंटिंग करेंगे Tally में।
प्रिंटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। अब देखिए प्रिंटिंग मेन्यू के अंडर मल्टी Voucher Printing, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको प्रिंटिंग वाउचर का ऑप्शन शो होगा। यहाँ पे प्रिंट यस और नो पूछ रहा है तो आप यहाँ पे नो कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे ने, नेम ऑफ वाउचर टाइप पूछ रहा है, तो लिस्ट ऑफ वाउचर टाइप ये सारे वाउचर्स हैं। जिस भी वाउचर का आपको प्रिंट लेना है आप सेलेक्ट कर लीजिए। क्रेडिट नोट का मैं कर रही हूँ। इस तरीके से आप डेबिट नोट का भी ले सकते हैं प्रिंट। यहाँ पे रेगुलर सेलेक्ट कर लीजिए। फ्रॉम टू, जब से जब तक का आपको देना है प्रिंट। यहाँ पे आप पीरियड सेलेक्ट कर लीजिए। First April to thirty first April तक का मैं दे रही हूँ। अब आप अगर चाहें तो सिक्स मंथ का भी दे सकते हैं, फोर मंथ का भी दे सकते हैं, टू मंथ का भी दे सकते हैं, जो भी पीरियड आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे प्रिंट यस नो पूछ रहा है तो आप यस करेंगे तो
कि कैसे आप बल्क में रिसिप्ट वाउचर की प्रिंट ले सकते हैं। सपोज़ कीजिए आपको सिक्स मंथ का, थ्री मंथ का, टू मंथ का, वन मंथ का आपको वन क्लिक में प्रिंटिंग देना है, सारा आप एक साथ प्रिंट प्रिंट देना चाहते हैं तो कैसे आप प्रिंट देंगे। तो चलिए देखते हैं कैसे हम रिसिप्ट वाउचर की प्रिंटिंग बल्क में निकालेंगे।
गेटवे ऑफ Tally से आप देखिए डिस्प्ले पे आपको मल्टी अकाउंटिंग प्रिंटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए। अब देखिए प्रिंटिंग मेन्यू के अंडर मल्टी Voucher Printing, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको प्रिंटिंग वाउचर का ऑप्शन शो होगा। यहाँ पे प्रिंट यस और नो पूछ रहा है तो आप यहाँ पे नो कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे ने, नेम ऑफ वाउचर टाइप पूछ रहा है तो लिस्ट ऑफ वाउचर टाइप ये सारे वाउचर्स हैं। जिस भी वाउचर का आपको प्रिंट लेना है आप सेलेक्ट कर लीजिए। क्रेडिट नोट का मैं कर रही हूँ। इस तरीके से आप डेबिट नोट का भी ले सकते हैं प्रिंट। यहाँ पे रेगुलर सेलेक्ट कर लीजिए। फ्रॉम टू, जब से जब तक का आपको देना है प्रिंट। यहाँ पे आप पीरियड सेलेक्ट कर लीजिए। First April to thirty first April तक का मैं दे रही हूँ। अब आप अगर चाहें तो सिक्स मंथ का भी दे सकते हैं, फोर मंथ का भी दे सकते हैं, टू मंथ का भी दे सकते हैं, जो भी पीरियड आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे प्रिंट यस नो पूछ रहा है तो आप यस करेंगे तो सारे voucher one by one print.
Payment voucher जो होता है, अगर आप चाहते हैं बल्क में प्रिंटिंग निकालना, सपोज़ कीजिए आपको वाउचर अपने रिकॉर्ड के लिए रखना है या फिर आपको सीए को देना है, ऑडिटर को देना है, तो एक साथ आपको सिक्स मंथ की, थ्री मंथ की प्रिंटिंग निकालनी है और आप एक क्लिक में एक बार में करना चाहते हैं प्रिंट, तो उसे हम कैसे करेंगे वो सारी चीज़ें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताऊंगी कि कैसे आपको प्रिंटिंग निकालनी है। तो चलिए देखते हैं कैसे हम payment voucher की बल्क में प्रिंटिंग वन क्लिक में निकालेंगे।
ऑफ Tally पे आप देखिए डिस्प्ले के नीचे एक वाउचर आपको शो हो रहा है, मल्टी अकाउंटिंग प्रिंटिंग।
यहाँ पे देखिए प्रिंटिंग मेन्यू ओपन हो गया है, मल्टी Voucher Printing, इस पर आपको क्लिक करना है। प्रिंटिंग वाउचर ओपन हो गया है। इस तरीके से आपसे यहाँ पे पूछ रहा है प्रिंटिंग येस और नो, तो यहाँ पे आप नो कर दीजिए क्योंकि अभी आपको वाउचर सेलेक्ट करना है। नेचर ऑफ वाउचर टाइप, यहाँ पे लिस्ट ऑफ वाउचर टाइप है, इसमें से आपको वाउचर चूज़ करना है। तो पेमेंट का वाउचर हम चूज़ कर लेते हैं क्योंकि हमें पेमेंट का वाउचर प्रिंट देना है। सेलेक्ट वाउचर टू प्रिंट, यहाँ पे आप रेगुलर ले लीजिए। फ्रॉम टू पूछ रहा है तो आपको कब से कब तक का प्रिंट देना है वो पीरियड आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। First of April two thousand twenty two, thirty first of May तक मैं प्रिंट दे रही हूँ। जैसे ही आपको प्रिंट येस नो पूछेगा आप यहाँ पे येस प्रेस कर दीजिए तो सारे प्रिंट वन बाय वन आपको यहाँ पे प्रिंट हो जाएंगे। इस तरीके से वन क्लिक में आप सारे पेमेंट के वाउचर प्रिंट कर सकते हैं।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं अपने अकाउंट से रिलेटेड सारे वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर देती हूँ, तो आप चाहें तो वॉच आउट भी कर सकते हैं वहाँ से जाके। आई विश ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। Thank you.